स्टार्ट करते हैं हमारे स्ट कोश्चं से नीमन में से कौन मेAR सा साघर योरोप को अफ्रीका से अलग करता है तो हमारे पास 4 उप्षन दिए हैं फिर्स्ट है काला साघर सेकिंड है लाल साघर थर्ड है अरब साघर और फोट है भूमध्य साघर तो योरोप को अफ्रीका से जो अलग करता है वो है भूमध्य सागर इसके लवा काला सागर इसका सेकिन नेम है कृष्ण सागर एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि काला सागर का जो अधर नेम है वो क्या है तो इसे कृष्ण सागर भी कहते हैं ये एक महादीप्य समुंदर है जो दखनी पूर्वी यूरोप और तुर्की से घीरा हुआ है सेकंड की बात करें लाल सागर तो ये अफरीका एंव एश्या के बीच एक नमकीन पानी की खाड़ी है नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन आता है अंतर राष्ट्रे को जोन डिवस कब मनाया जाता है हमारे पास चार ओप्षन है फर्स्ट है साथ दिसंबर को सेकंड दिया है सोला स्टंबर थर्ड है तीस मार्च और फोर्थ है बाईस एप्रेल इसमें कोरेक्ट आंसर हो जाएगा वो जोन डिवस है जो हर साल सोला सेप्टंबर को मनाया जाता है इसके इलावा बाकी ओप्षन की बात करें तो फर्स्ट दिया है साथ दिसंबर तो साथ दिसंबर को शुशस्तर सेना जंडा डिवस मनाया जाता है यहाँ पर लिख देता हूँ इसके इलावा 30 मार्च की बात करें, तो 30 मार्च को होता है राज्यस्थान स्थापना दिवस और 22 एप्रेल को होता है प्रित्थवी दिवस तो इस कोशन का कुरेक्ट आंसर हो जाएगा, अंतराश्ट यो जोन दिवस कब मना आजाता है, 16 सेप्तमबर को नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं, हमारा नेक्स्ट कोशन आता है, किसी खाद्य शरंखला में शाकाहरी होते हैं तो आपको बताना है चार जो शरंखलाती हुई है, इन में से शाकाहरी किस खाद्य शरंखला में आते हैं तो फस्ट दिया है प्रात्मिक उभोगता, सेकंड दिया है प्रात्मिक उभोगता, थर्ड हमारे पास है दुवित्य उभोगता और थर्ड है अवगटन करता, तो जो शाकाहरी होते हैं वो आते हैं प्रात्मिक उभोगता के अंदर, प्रात्मिक उभोगता के अंदर जो शाक तो प्रात्मिक उत्पादक होते हैं, वो chlorophyll की साहिता से प्रकास installation से अपना जो बोजन है तियार करते हैं द्विथ्चय जबित्र अबחता , वो सारे इसे प्रपत साहरी हैं, वो सारे द्वित्य उभोगता के अंदर आते हैं, फोर्थ हमारा दिया है अप गटन करता, तो जो भी गले सड़े पदार्थ से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, वो अप गटन करता में आते हैं, जैसे एक्जाम्पल पे हम समझ लेते हैं, कबक और जिवाड हो ग तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं, तो हमारे पास चार ओप्शन दिये हैं, फर्स्ट हमारे पास है जे भूरसायनिक चक्र, सेकिंड दिया है सायनिक चक्र, थर्ड हमारे पास है भूगर्विय चक्र, और फोर्थ है भूरसायनिक चक्र, उसका जो करेक्ट आंसर हो जाये चक्रिय रूप से एक जीव से स्थान्त्रित होते हैं और पुण्य प्रकृत्य में कहाते हैं इस परकृत्य को ख्रशपरवा केता हैं और जे जीव मंडल में होता है इसे ही जे बूर साइनिक चकर कहते हैं जैसे नाइट्रोजन चकर हो गया फास्फोर्स चकर अधीस तरह से इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा option number first जे बूर साइनिक चकर नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन आता है निमिलिक्त में से इधनों में कौन सा नियूंतम प्राइवर्न प्रोदूशन उत्पन करता है हमारे पास चार ओप्शन दिये हैं फर्स्ट है पेट्रोल सेकेंड यह है डीजल थर्ड है हाइड्रोजन और फॉर्थ है कोईला तो हमें इन में से बताना है कि कौन सा नियूंतम प्राइवर्न प्रोदूशन उत्पन करता है तो इसका जो क्रेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ओप्शन नमबर थर्ड हाइड्रोजन हाईडोजन है जो नियोंतम प्राईवर ने प्रोदूशन उत्पन करता है फर्स्ट की बात करें पेट्रोल की तो इसका जो सेकिंड नेम है वो है गेसोलिन इसे गेसोलिन भी कहा जाता है और ये पेट्रोलियम से प्राब्त होता है नेक्स्ट है डीजल तो पेट्रोलियम को काफी मात्रा में ठंडा करने पर जो प्राप्त होता है वो होता है डीजल हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन की खोज हुई है 1766 में हैंड्री केविंडिस नाम के विज्यानिक ने 1766 में इसकी खोजगी थी तो हाइड्रोजन जो वर्ड है वो एक ग्रीग वर्ड है इसका क्या मतलब होता है हाइड्रा का मतलब है यहां पर जल और जेन का मतलब है उत्पातर यह क्या करता है है उक्सिजन के साथ चल कर जो पानी मनाता है एच्टू ओ नेक्स्ट है कोईला तो यह क्या है एक ठोस कार्बनिक पदार्थ है जो इधन के रुप में यूज होता है कोईले की बाता ही है तो इसके प्रकार भी हम पढ़ लेते हैं तो कोईला च्यार प्रकार का होता है फर्स्ट आता है पीट, यह किसम है कोईले की, इसमें कार्बन की मात्रा होती है 50%, 50% से लेके 60% तक, फर्स्ट टाइप थी पीट, तो इसमें कार्बन की मात्रा होती है 50% से लेके 60% तक, और इसे जलाने पे अधिक जो राख और दुआ निकलता है, यह सबसे निमन कोटनी का कोईला होता है, सेकेंड पे चलते हैं, सेकेंड इसकी टाइप आती है, लिगनाइट, लिगनाइट, इसमें अगर बात करें, कार्बन की तो यह होती है, 65 से लेगे, 70 परसंट तक, लिगनाइट में कार्बन की मातर होती है, पेंट से लेगे, 70 परसंट तक, और इसका जो रंग होता है, वो होता है, बूरा, यह बूरे रंग का होता है, और इसमें जो जलवाश की मातर है, वो अधिक होती है, थर्ड नमपर पर बात करते हैं, थर्ड इसकी टाइप आती है, बिट्टू मिन, बिट्टू मिन, जो टाइप है इसकी, इसमें क्या होता है, जो कार्बन की मातरा होती है, वो होती है, 70 से लेगे, 80 परसंट तक, और यह काफी मुलाइम होता है, इसका उपयो गरेलू कारे में होता है, लास्ट आता है, फोर्थ नमबर पर, यहाँ पर लिख जेता हूँ, फोर्थ नमबर पर आता है, एंत्रसाइट, एंत्रसाइट, एंत्रसाइट है इसमें कहा है कोईले की जो कार्बन की मात्रा होती है वह होती है 85 से ज्यादा और यह सबसे उत्तम किसम माने जाती है कोईले की फिर से रपीट करते हैं फर्स्ट हमने पढ़ा था पीट जिसमें कार्बन की मात्रा होती है 50 से 60 परसंट तक सेकिंड पर आया था लिगनाइट इसमें पेंट से लेके 70 परसंट तक और इसका कलर होता है बूरे रंग का अधिक और यह सबसे उत्तम क्वाल्टिका कोईला माना जाता है और यह सबसे निमन क्वाल्टिका पीट है जो सबसे निमन क्वाल्टिका कोईला माना जाता है और सबसे उत्तम क्वाल्टिका है एंत्रसाइड नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं है आुआ कर से और चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशना आता है संकट प्रस्त जन्टु देठियकार-पाण्ड़ा पाये जाता है तो आपको बताना है यह कहां पाया जाता है चार ओप्षन दिया है, फर्स्ट है भारत में, सेकंड दिया है अस्टेलिया में, थर्ड हमारे पास है चीन में, वो फोर्ट है ब्राजील में, तो संक्ट प्रस्थ जंतु देत्यकार पंडा है जो ये पाया जाता है चीन के अंदर, चीन के अंदर कहां ये पंडा, चीन के अं यहां पर दर्खत होते हैं तो इनके उपर यह पाया जाता है चेन में इसको कहते हैं जुयांग माउ जुयांग माउ इस नाम से भी जाना जाता है इन्हें या फिर इसे विशालकाई बिल्ली या भालू भी कहा जाता है अब इनको WWF में रखा गया है यानकी World Wildlife Federation द्वारा जो सुरक्षित पर जाती हैं उनके अंदर इनको रखा जाता है नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन आता है निमनलिफ्ट में से किस गैस के कार वह पाल गैस त्रस्दी हुई थी तो हमारे पास च्यारר ओप्षिन है सेकन्ड है क्लोरो फ्लोरो कार्वन थर्ड यह है नाइट्रस उपसाइड और फूर्थ है मिठाइल आइसो साइने इस कोशन का जो कोरेक्ट आंसर हो जाएगा उप्शन नंबर फूर मिठाइल आइसो साइने तो यह हुआ था दो दिसंबर 1984 बोपाल की एक Union Carbide Factory थी उसके अंदर क्या है इस मिधाइल आइसो साइनेट गेंस का रिसाव हो गया था जिसके कार्ण काफी लोगों की मोत हो गई थी इसके इलावा बाकिय उप्षिन की बात करें तो फर्स्ट है Carbon Dioxide तो यह क्या है यह एक रंग हिन तथा गंध हिन गेंस है और जो पिर्थवी में जीवन के लिए सबसे अवशक है इसका फॉर्मूले की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है CO2 जो बनती है ओक्सिजन के दो परमानों प्लस एक कार्बन के परमानों से मि मात्रा की तो धर्थी पे इसकी मात्रा होती है लगबग 0.03% सेकिंड है क्लोरो फ्लोरो कार्बन तो यह क्या है यह कार्बनिक योगिक होता है कार्बनिक योगिक यह मनता है कार्बन कार्बन फ्लस क्लोरीन फ्लस हाइड्रोजन और फ्लोरीन इन सबसे मिलके बनता है जिसका फॉर्मुला है CHCl3 और यह जो ओजोन पर्थ को नुकसान पहुचाने में सबसे ज्यादा भूमिका निवाती है नेक्स्ट हमारा आता है नाइट्रस ओक्साइड काफ़ इंपोर्टन है नाइट्रस ओक्साइड को क्या कहते हैं लाफिंग गैस भी कहा जाता है हसने वाली गैस किसे कहा जाता है नाइट्रस ओक्साइड को और इसका एक और नाम है नॉक्स भी कहा जाता है नॉक्स गैस भी इसे कहा जाता है यह क्या है यह एक रसाइनिक अकार्बिक योगिक है यह एक रसाइनिक अकार्बिक योगिक है इसके फोर्मुले की बात करें तो इसका फोर्मुला है एन टू ओ नाइट्रस ओक्साइड का फोर्मुला है एन टू ओ लास्ट हमारा था मिठाइल आइसोसाइनेड मिठाइल आइसोसाइनेड तो इसके फोर्मुले की बात करें तो मिठाइल आइसोसाइनेड का फोर्मुला होता है C2 C2H3NO C2H3NO next question क्यों चलते हैं हमारा next question आता है किस देश में Christmas का तेहार गर्मियों में मनाया जाता है first option दिया है भारत second दिया है जैपान third है Australia और fourth है America तो जो Christmas का तेहार है गर्मियों में मनाया जाता है Australia के अंदर Australia के अंदर गर्मियों में ये तेहार मनाया जाता है 25 दिसंबर को इसका कारण क्या है जो अस्टेलिया है ये दक्षनी गुलार्थ में स्तित है तो यहाँ पे 25 दिसंबर जो क्या है 1st मंथ होता है गर्मियों का और यहाँ से लेके ये February तक चलता है 28 या फिर नतीश Thai February तक जो गर्मिया है चलती है और क्रिस्मस ते वहरे जो इसा मस्जी के जनम की खुशी में मनाया जाने वाला एक पर्व है और इस दिन स्वंपूर्ण विशुप में अवकांच रहता है और ये 25 दिसंबर को मनाया जाता है नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं गिर वन्य जीव अभ्यारन नेमन में से किस वन्य जीव का सरक्षन करता है हमारे पास चार ओप्षन है फस्ट दिया है साम्प, सेकिंड दिया है हाती, थर्ड है गेंडा और फोर्थ है शेर तो जो गिर वन्य जीव अभ्यारन है वो किस जीव का सरक्षन करता है option number 4 शेर का और ये है गुजरात के अंदर गुजरात में है गिर नेशनल पार्क गुजरात की राजदानी है गांधी नगर इसके इलावा option number 3 की बात करें गेंडा जो एक अभ्यारण है काजी रंगा नेशनल पार्क काजी रंगा नेशनल पार्क तो ये पूरी दुनिया में मशुहूर है एक सिंग वाले गेंडे के लिए नेक्स्ट कोशन की ओर चलते हैं नेक्स्ट कोशन की ओर चलते हैं निमन में से कौन सी प्रकृतिक वनस्पति मारुस्थ लिए प्रदेशों में पाए जाती है फर्स्ट ओप्शन है केक्टस सेकेंड दिया है महोगनी थर्ड है फर और फोर्थ है चंदन तो इस कोशन का कोरेक्ट आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर फर्स्ट केक्टस केक्टस है जो यह वनस्पति मारुस्थ लिए प्रदेशों में पाए जाती है नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन आता है ग्रीन मफलर संबंदित है तो चार ओप्शन है हमारे पास फर्स दिया है वाईयू प्रदूशन से सेकिंड दिया है उत्रा प्रदूशन से थर्ड हमारे पास है ध्रदूशन से और फोर्थ है जल प्रदूशन से तो ग्रीन मफलर संबंदित है ध्रदूशन से ओप्शन नमबर थर्ड हमारा क्रेक्ट हो जाएगा अब ग्रीन मफलर क्या है तो ये एक टेखनीक है जिसमें हम क्या करते हैं इस तरह से चार या पांच पंक्तियों में व्रक्ष रोपन करते हैं ये व्रक्ष क्या काम करते हैं ये ध्वनी को फिल्टर करते हैं जहां पर द्वन्य ज्यादा होती है जैसे सड़कों के किनारे, उद्योगी शेत्रों के किनारे या फिर राजमार्गों के किनारे इस तरह से चार या छे पंक्तियामनाकी उसके अंदर वक्ष रोपन करते हैं और इसी टेकनीक को हम केते हैं ग्रीन मफलर नेक्स्ट कोशन क्यों चलते हैं हमारे आज के लास्ट कोशन क्यों चलते हैं भूब प्रिस्तिति की तंतर में उच्चा का महत्तपुल्ण सुरोत कौन सा है हमारे पास चार उप्षन है फर्स्ट यह है पृत्वी सेकिंड यह सूर्य थर्ड है चंदर्मा और फूर्थ है शूक करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास लगे बेल आइकन को जुरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो की नोटिफियेशन आप तक पहुंसके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केब